नमस्कार, MGSU Bikaner ने जो स्टूडेंट्स रेगुलर स्टडी कर रहे हैं उनके लिए सेमेस्टर सिस्टम लागू किया है। जो स्टूडेंट्स इतिहास विषय के साथ बीए सेमेस्टर फर्स्ट में रेगुलर स्टडी कर रहे हैं उनके लिए यह वीडियो है। सेमेस्टर फर्स्ट में OMR Pattern परीक्षा का यूनिवर्सिटी द्वारा निर्णय लिया गया है। तो सेमेस्टर फर्स्ट में OMR Pattern किस प्रकार होगा, सेमेस्टर फर्स्ट और सेकंड का सिलेबस क्या होगा और किस प्रकार की उनकी परीक्षा योजना रहेगी, यह इस वीडियो में हम जानेंगे। जो स्टूडेंट्स महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी बीकानेर के तहत किसी कॉलेज में रेगुलर स्टूडेंट के रूप में पढ़ाई कर रहे हैं, केवल उन्हीं विद्यार्थियों के लिए यह वीडियो बनाया जा रहा है। अन्य किसी यूनिवर्सिटी के आप विद्यार्थी हैं तो कृपया अपने संबंधित यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग आप कोई अन्य वीडियो में जानकारी लेवें या अपने टीचर से सलाह लेवें। इसलिए यह ध्यान रखना है कि आप MGSU Bikaner के रेगुलर स्टूडेंट्स हैं। जो BA History में सेमेस्टर फर्स्ट के स्टूडेंट हैं, आपका जो पेपर होगा वो आपके सेमेस्टर फर्स्ट में दो पेपर होंगे। पहला पेपर होगा history of India from earliest times to 300 AD, यानी भारत का इतिहास 300 ईस्वी तक। और दूसरा पेपर जो है वो विश्व इतिहास का है और उसमें ये काल दिया हुआ है। पहला और दूसरा दोनों ही पेपर आपके तीन-तीन क्रेडिट के हैं, जो कुल मिलाकर एक सेमेस्टर में 6 क्रेडिट हो जाएंगे। सेमेस्टर फर्स्ट में यूनिवर्सिटी ने डिसीजन लिया है कि सबकी परीक्षा OMR Pattern से करवाई जाएगी। OMR Pattern से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड परीक्षा होगी, यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के आधार पर OMR सीट में आपको अपने आंसर्स को फिल करके आना होगा। जो फ़र्स्ट सेमेस्टर है उसमें आपके दो पेपर होंगे और सेकंड सेमेस्टर में भी आपके दो पेपर होंगे। तो सेमेस्टर सेकंड में जो यूनिवर्सिटी की योजना है वो डिस्क्रिप्टिव परीक्षा की रहेगी, लेकिन सेमेस्टर फर्स्ट में आपके OMR Pattern को लागू कर दिया गया है। यह एक OMR सीट है, राइट साइड में जो देख रहे हो ये आपकी OMR सीट का नमूना है। इसमें इस प्रकार प्रश्न होंगे एक सीक्वेंस में दिए हुए। तो ये यहाँ पर 50 क्वेश्चंस की OMR सीट दी हुई है और इधर एक पेपर का नमूना इस प्रकार आपका पेपर आएगा और उसमें आपको अगर पता है कि इस प्रश्न का उत्तर ये 4 है तो आप यहाँ OMR में उस प्रश्न क्रमांक के सामने इस गोले को भर के आएंगे। तो ये आपके आंसर देने का तरीका रहेगा OMR सीट में। एक मॉडल OMR सीट दी हुई है जिसमें 60 प्रश्न होंगे, जो सेमेस्टर फर्स्ट का फर्स्ट पेपर और सेमेस्टर फर्स्ट का सेकंड पेपर आपके 60-60 अंकों का होगा और 30 मार्क्स आपके कॉलेज की तरफ से दिए जाएंगे। एक सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट में 150 मार्क्स का आपका पेपर होगा। ये एक OMR का नमूना है, मॉडल OMR सीट है जिसमें 60 प्रश्न दिए हुए हैं। क्वेश्चन फर्स्ट टू क्वेश्चन 60। ये एक और मॉडल OMR है जो अपनी यूनिवर्सिटी फाइनलाइज करेगी वही आपके लागू होगा, लेकिन ये कुछ मॉडल OMR सीट आपको यहाँ पर दिखाई जा रही है कि इस प्रकार एक प्रश्न होता है, उसके सामने चार विकल्प होते हैं जिनको हम मल्टीपल चॉइस कहते हैं। मल्टीपल चॉइस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, उसमें ए बी सी डी ये आपको चॉइस मिलती है, जो भी आपको उत्तर सही लगता है उसको भर कर आना है। सेमेस्टर फर्स्ट के फर्स्ट पेपर का सिलेबस, प्रथम प्रश्न पत्र भारत का इतिहास प्रारंभिक काल से 300 ईस्वी। इसमें आपका जो सिलेबस होगा वो 5 यूनिट्स में डिवाइड होगा। यूनिट फर्स्ट में प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, पूर्व पाषाणकालीन, मध्य पाषाणकालीन, नवपाषाणकालीन एवं ताम्रपाषाणकालीन संस्कृतियाँ, सिंधु सरस्वती सभ्यता, उसकी उत्पत्ति, विस्तार और मुख्य स्थल, नगर नियोजन एवं स्थापत्य कला, अर्थव्यवस्था, धर्म, कला, पत्तन, हस्तांतरण और निरंतरता, सिंधु सरस्वती सभ्यता का वैदिक सभ्यता के साथ क्या संबंध रहा है तथा उत्तरवर्ती हड़प्पा सभ्यताएं जिनमें कालीबंगा एवं बनास नदी सभ्यताओं का विशेष संदर्भ दिया गया है। ये आपके यूनिट फर्स्ट। यूनिट सेकंड में वैदिक साहित्य का वर्गीकरण और उसकी विषय वस्तु, वैदिक सरस्वती नदी और उसकी ऐतिहासिकता के साक्ष्य, आरंभिक वैदिक संस्कृति, समाज, अर्थव्यवस्था, राजनीति एवं धर्म, उत्तर वैदिक संस्कृति जिसमें समाज, अर्थव्यवस्था, राजनीति, धर्म एवं दर्शन, फिर उत्तरी भारत में नए धार्मिक आंदोलनों का उदय, बुद्ध एवं जैन धर्म का सामाजिक प्रभाव, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सामाजिक और आर्थिक स्थिति, महाजन पद एवं गणतंत्र, मगध साम्राज्यवाद का उदय, हर्यंक शिशुनाग एवं नंदवंश और लोह युगीन संस्कृति का सर्वेक्षण। ये आपके यूनिट सेकंड में इंक्लूड किया गया है। यूनिट थर्ड में मौर्य साम्राज्य, स्रोत और मौर्य साम्राज्य का महत्व है, चंद्रगुप्त मौर्य, उनकी विजय और उनका साम्राज्य विस्तार, फिर अशोक महान, अशोक के अभिलेखों का महत्व और उनका वर्गीकरण, कलिंग युद्ध और उसका प्रभाव, अशोक का धम्म और मौर्य प्रशासन, अशोक के प्रशासनिक नवाचार, मौर्य साम्राज्य का पतन एवं अशोक का उत्तरदायित्व और मौर्य काल में भारत का शेष विश्व से संपर्क।
यूनिट फोर में आपके पुष्यमित्र शुंग और राजनीतिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियां, खारवेल, सातवाहनों की उत्पत्ति एवं उनका आरंभिक इतिहास, गौतमी पुत्र सातकर्णी के अधीन सातवाहन शक्ति का पुनरुद्धार, कुषाणों का उदय, कनिष्क और कनिष्क की राजनीतिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियां तथा दक्षिण भारत में चेर, चोल और पांड्य। यूनिट फिफ्थ में शक, नहपान एवं रुद्रदामन दिया हुआ है। 200 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी तक विदेशी व्यापार के विशेष संदर्भ में भारत की आर्थिक सामाजिक स्थिति, धार्मिक जीवन का सर्वेक्षण, कला, स्थापत्य, साहित्य एवं शिक्षा का विकास और प्राचीन भारतीय इतिहास में प्रचलित विभिन्न संवत। ये आपका सेमेस्टर फर्स्ट का फर्स्ट पेपर रहेगा। सेमेस्टर फर्स्ट का सेकंड पेपर विश्व का इतिहास चौदह सौ तिरपन से 1870 ईस्वी तक। इसमें आपकी जो पहली इकाई होगी उसमें पुनर्जागरण, पुनर्जागरण का अर्थ, कारण, कला और साहित्य का विकास, वाणिज्यवाद एवं वाणिज्य क्रांति, धर्म सुधार आंदोलन और प्रतिवादी धर्म सुधार आंदोलन, उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद का किस प्रकार आरंभ होता है, अमेरिका का स्वतंत्रता युद्ध, उसके कारण और उसके परिणाम। यूनिट सेकंड में आपके औद्योगिक क्रांति के कारण और परिणाम, फिर फ्रांसीसी क्रांति के कारण, परिणाम एवं प्रभाव और नेपोलियन बोनापार्ट के कार्य, उपलब्धियां और नेपोलियन का पतन। यूनिट थर्ड में वियना कांग्रेस, यूरोप की संयुक्त व्यवस्था, मेटरनिख युग और फ्रांस की क्रांति और उसके प्रभाव। यूनिट फोर में इटली का एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण, साम्राज्यवाद का उदय, उसके कारण और परिणाम तथा यूनिट फिफ्थ में पूर्वी समस्या, ओटोमन साम्राज्य का विस्तार, उसके पतन के मुख्य कारण, सर्बिया का विद्रोह तथा क्रीमिया का युद्ध। ये आपके सेमेस्टर फर्स्ट के सेकंड पेपर का सिलेबस रहेगा। जो सेमेस्टर फर्स्ट में फर्स्ट पेपर है, उस फर्स्ट पेपर के लिए जो रिकमेंडेड बुक्स है, बुक्स जिन किताबों की अनुशंसा की गई है कि ये पढ़नी चाहिए, उनका कुछ विवरण इस प्रकार है। यहाँ ये ध्यान देने योग्य बात है कि यहाँ बारह किताबें मेंशन हैं, लेकिन सारी नहीं पढ़नी होती है। आप इनमें से कोई भी एक ले सकते हैं। इसके लिए आप अपने इतिहास के जो भी शिक्षक आपको पढ़ाते हैं उन उनसे डिस्कस करके आप फाइनल कीजिए। जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये उपयोगी हैं और जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो ये पढ़ सकते हैं। आपको एक पुस्तक पढ़नी है या दो पढ़नी है, तीन पढ़नी है, इसका आप इतिहास विषय के शिक्षक से मार्गदर्शन लेवे और उसके बाद ही आप किताब का चयन करें। इसी प्रकार सेमेस्टर फर्स्ट के जो सेकंड पेपर है उनके लिए भी कुछ बुक्स को रिकमेंड किया गया है। उसमें आप ये देख सकते हैं, हिंदी मीडियम के लिए काफ़ी बुक्स हैं और इंग्लिश मीडियम के लिए भी हैं। तो जो भी आपका मीडियम है उसके अकॉर्डिंग आप बुक्स चूज कर सकते हैं। बस ध्यान इतना रखना चाहिए कि आप अपने हिस्ट्री के टीचर का मार्गदर्शन ज़रूर लेवें, उनसे पूछें और उसके पश्चात ही आपकी किताबों का चयन करें। जो सेमेस्टर सेकंड होगा इसमें आपके परीक्षा का पैटर्न बदल जाएगा और जो अब तक की गाइडलाइन है वो यही कहती है कि सेमेस्टर सेकंड में आपकी डिस्क्रिप्टिव एग्जाम ली जाएगी। तो डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन में आपको 20 शब्द या 50 शब्द, 200 शब्द या 500 शब्दों में उत्तर लिखना होता है। तो सेमेस्टर सेकंड में आपके जो ये पेपर हैं, history of India and an outline of the history of Rajasthan, इनका आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होने की योजना है। सेकंड सेमेस्टर की स्कीम इस प्रकार रहेगी। समय 3 घंटे, जो कम भी किया जा सकता है। यूनिवर्सिटी की गाइडलाइन को हमें फॉलो करना होगा। अधिकतम अंक 60, जो सेमेस्टर फर्स्ट में जो व्यवस्था थी वही सेमेस्टर सेकंड में रहेगी। सेमेस्टर सेकंड का फर्स्ट पेपर 60 अंक का होगा, सेकंड पेपर भी 60 अंक का होगा और 30 मार्क्स, 30 अंक आपको दिए जाएंगे कॉलेज की ओर से। तो सेमेस्टर सेकंड में भी हिस्ट्री आपके 150 मार्क्स का होगा। आंतरिक मूल्यांकन यहाँ 60 दिया हुआ है, जो कि एक सेमेस्टर में 30 का होगा। इसमें प्रश्न पत्र के 3 खंड होंगे, यानी 3 सेक्शन होंगे, section A, section B, section C. Section A जो होगा उसमें कुल 10 प्रश्न पूछे जाएंगे, सेक्शन बी जो होगा उसमें 5 प्रश्न पूछे जाएंगे और सेक्शन सी में 5 प्रश्न होंगे, जिसमें से आपको 3 अटेम्प्ट करने हैं। तो सेक्शन ए में 10 प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न 1 अंक का, तो टोटल 10 मार्क्स हो जाएंगे। और बी में 5 प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न 4 अंक का, तो ये 20 अंक हो जाएंगे। और यहाँ पर 3 प्रश्न करने हैं आपको और प्रत्येक प्रश्न है वो 10 अंक का होगा, तो कुल मिलाकर आपके 60 मार्क्स का इस प्रकार पेपर होगा। इसी प्रकार आपके सेकंड पेपर होगा 60 मार्क्स का। तो स्कीम आपकी सेकंड सेमेस्टर में चेंज हो जाएगी। फर्स्ट सेमेस्टर में OMR Pattern से परीक्षा होगी तथा सेकंड सेमेस्टर में डिस्क्रिप्टिव परीक्षा होगी। सेमेस्टर सेकंड का सिलेबस इस प्रकार रहेगा। आपका जो फर्स्ट पेपर होगा वो है भारत का इतिहास 300 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक। उसकी यूनिट फर्स्ट में गुप्त साम्राज्य के स्रोत, उत्पत्ति, राजनीतिक इतिहास और उसमें चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, गुप्त प्रशासन, गुप्त साम्राज्य का पतन, तथा कला, स्थापत्य, धर्म, साहित्य, शिक्षा, विज्ञान और तकनीकी क्षेत्रों में किस प्रकार प्रगति की उसका विवरण, और गुप्त काल में सामाजिक और आर्थिक स्थिति, ये आपके यूनिट फर्स्ट में कवर किया गया है। यूनिट सेकंड में हूणों का आक्रमण और उसका प्रभाव, पुष्यभूति, वंश स्रोत, हर्षवर्धन की राजनीतिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियां, उसका प्रशासन, कृषि संरचना एवं सामंतवाद का उदय, फाह्यान व हीनशांग का विवरण और उनका तुलनात्मक अध्ययन। फिर यूनिट थर्ड में दक्षिणी राजवंशों का उदय, जिसमें चोल, चालुक्य, पल्लव, राष्ट्रकूट और होयसल, चोल प्रशासन, पूर्वी राजवंशों का उदय, बंगाल में पाल व सेन, कामरूप के बर्मन वंश के विशेष संदर्भ में। यूनिट फोर में उत्तर भारत के साम्राज्य, जिसमें गुर्जर प्रतिहार, कलचुरी, चेदी, गहड़वाल, परमार, शाकंभरी के चौहान, राजपूत प्रशासन एवं संस्कृति, अरबों से संपर्क, गजनबी एवं गोरी के आक्रमणों का प्रभाव और अलबरूनी को इंक्लूड किया गया है। यूनिट फिफ्थ में कला एवं स्थापत्य के विकास में मंदिर कला एवं स्थापत्य, साहित्य का किस प्रकार विकास हुआ, संगम साहित्य, प्रांतीय भाषाओं का विकास, धार्मिक स्थिति, तमिल भक्ति आंदोलन, शैव एवं वैष्णव धर्म, शंकराचार्य का वेदांत और श्रीलंका एवं दक्षिण पूर्वी एशिया से संपर्क किस प्रकार होता है, ये आपके यूनिट फिफ्थ में इंक्लूड किया गया है। जो प्रश्न पत्र द्वितीय होगा आपका सेमेस्टर सेकंड में, उसका नाम है राजस्थान के इतिहास की रूपरेखा। इसमें सेम स्कीम रहेगी आपकी और इसकी यूनिट फर्स्ट में राजस्थान के इतिहास के स्रोत, जिसमें पुरातात्विक, साहित्यिक एवं पुरालेखकीय स्रोत का वर्णन है, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का प्रागैतिहासिक काल जिसमें कालीबंगा, आहड़ एवं बैराट का विशेष संदर्भ दिया गया है। यूनिट सेकंड में राजपूतों की उत्पत्ति के मत, प्रमुख राजवंश, गुहिल, गुर्जर प्रतिहार, चौहान एवं राठौड़ राजवंश, राजस्थान में मुस्लिम सत्ता का किस प्रकार प्रसार हुआ और उसमें भी अलाउद्दीन खिलजी के विशेष संदर्भ में ये इंक्लूड किया गया आपके यूनिट सेकंड में। यूनिट थर्ड में मेवाड़ से राणा कुंभा, राणा सांगा और महाराणा प्रताप, मारवाड़ से जोधा, मालदेव, चंद्रसेन तथा आमेर से मान सिंह, मिर्जा राजा जय सिंह और सवाई जय सिंह और बीकानेर से राय सिंह, डूंगर सिंह और गंगा सिंह को इंक्लूड किया गया है। इकाई चार में मराठा आक्रमण और राजपूतों का प्रतिरोध, उसके कारण प्रभाव तथा हुरडा सम्मेलन, राजपूताना के राज्यों एवं ब्रिटिशों के मध्य जो संधियां हुई थी 1818 की, उनके बारे में, संधियों के कारण और परिणाम, और राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, कारण, प्रकृति एवं परिणाम। यूनिट फिफ्थ में राजस्थान में राजनीतिक जागृति के क्या कारण रहे, किसान आंदोलन जिसमें बिजोलिया, शेखावाटी तथा दूधवा खारा के आंदोलन, भील आंदोलन, गोविंद गिरी, मोतीलाल तेजावत और क्रांतिकारी गतिविधियों में अर्जुनलाल सेठी, केसरी सिंह बारठ, प्रजामंडल आंदोलन तथा राजस्थान के निर्माण को इंक्लूड किया गया है। सेमेस्टर सेकंड में जो फर्स्ट पेपर होगा उसकी बुक्स, जो रिकमेंडेड बुक्स हैं, उनमें हिंदी मीडियम के लिए ये बुक्स हैं तथा इंग्लिश मीडियम के लिए ये बुक्स हैं। तो आप अपने हिस्ट्री के टीचर से कंसल्ट करके आप अपनी किताब का चयन कर सकते हो। अपने आसपास जो भी अवेलेबल बुक्स हों उनको ख़रीद सकते हैं। यहाँ पर ये ध्यान रखना होता है कि ये बुक्स केवल रिकमेंडेड हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ये सारी पढ़ें या ज़रूरी नहीं है कि आप इनमें से दो पढ़ें या तीन पढ़ें, एक अच्छी बुक भी आपके काम आ सकती है। इसलिए अपने हिस्ट्री के टीचर से ज़रूर मार्गदर्शन लेवें। इसी प्रकार आपके सेमेस्टर सेकंड का सेकंड पेपर जो है जिसमें राजस्थान है, उसमें आप हिंदी मीडियम तथा इंग्लिश मीडियम के लिए ये सेपरेट बुक्स दी हुई है। इसमें आप अपने हिस्ट्री के टीचर से कंसल्ट करके ही किताबें पढ़ें। धन्यवाद।